Knowledge center 4U में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स। आज के इस वीडियो में हम लोग दिल्ली सल्तनत के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे और ये इंपॉर्टेंट वीडियो है फ्रेंड्स, क्योंकि एक ही वीडियो में पूरा दिल्ली सल्तनत के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो सारे क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं फ्रेंड्स। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो ज़रूर पूरा देखिए और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। गुलाम वंश के किस शासक को लाख बख्श कहा जाता था? तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श कहा जाता था। लाख बख्श यानी कि लाखों का दान देने वाला। और कुतुबुद्दीन ऐबक ही था फ्रेंड्स वो कि जिसने गुलाम वंश की स्थापना करी थी और गुलाम वंश की स्थापना करी थी 1206 ईस्वी सन में। और ये कुतुबुद्दीन ऐबक ये मोहम्मद गोरी का गुलाम था। और एक याद रखिए कि जो दिल्ली का कुतुब मीनार है, तो दिल्ली के कुतुब मीनार की नींव भी कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही रची थी। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी? तो खिलजी वंश की स्थापना करी थी जलाउद्दीन खिलजी ने। जलाउद्दीन खिलजी ने 1290 ईस्वी सन में गुलाम वंश के अंतिम शासक शैमुद्दीन कैमोर्स को हराकर खिलजी वंश की स्थापना करी थी। अभी नेक्स्ट देखते हैं, प्रथम मुस्लिम महिला शासिका जो दिल्ली के गद्दी पर बैठी वो कौन थी? तो प्रथम मुस्लिम महिला शासिका जो दिल्ली के गद्दी पर बैठी वो थी रजिया सुल्तान। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और रजिया सुल्तान ये इल्तुतमिश की बेटी थी। और ये इल्तुतमिश कौन था फ्रेंड्स? तो देखिए गुलाम वंश का पहला शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक की जब मृत्यु हो गई चौगान खेलते समय, उसके बाद दिल्ली का शासक बना आराम शाह और आराम शाह की हत्या कर दिल्ली का शासक बना इल्तुतमिश और इल्तुतमिश की ही बेटी थी रजिया सुल्तान। तो ये गुलाम वंश से रिलेटेड है। अभी नेक्स्ट देखिए, मध्यकालीन सुल्तानों में सबसे शिक्षित सुल्तान कौन था? तो मध्यकालीन सुल्तानों में सबसे शिक्षित और विद्वान सुल्तान था मोहम्मद बिन तुगलक। और मोहम्मद बिन तुगलक ये गयासुद्दीन तुगलक के बाद राजगद्दी पर बैठा था। अभी नेक्स्ट देखिए, अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता किसके शासन काल में भारत आया था? तो अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। और ये कौन से साल में आया था फ्रेंड्स? याद रखिए ईयर भी 1333 ईस्वी सन में ये भारत आया था। और मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया था। और 1342 ईस्वी सन में मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे अपने राजदूत के रूप में चीन भी भेजा था। तो यहाँ से आप लोग इतना याद रखिए। अभी नेक्स्ट देखिए, सैयद वंश का संस्थापक कौन था? तो सैयद वंश का संस्थापक था खिजर खां। और खिजर खां से आप लोग ये याद रखिए फ्रेंड, ये ऐसा शासक था कि जिसने सुल्तान की उपाधि न धारण कर वो रहते आला की उपाधि से ही खुश था। और ये खिजर खां ये तैमूर लंग का सेनापति था। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगरा शहर की स्थापना किसने करी थी? तो आगरा शहर की स्थापना करी थी सिकंदर लोदी ने। और सिकंदर लोदी का वास्तविक नाम क्या था? सिकंदर लोदी का वास्तविक नाम था निजाम खां। और इसने आगरा शहर की स्थापना करी तो कब की थी? तो इसने आगरा शहर की स्थापना करी थी 1504 ईस्वी सन में। अभी नेक्स्ट देखते हैं, लोदी वंश का संस्थापक कौन था? तो लोदी वंश का संस्थापक था बहलोल लोदी। और बहलोल लोदी ये चौदह सौ इक्यावन ईस्वी सन में गद्दी पर बैठा और लोदी वंश की इसने स्थापना करी। और दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना का श्रेय बहलोल लोदी को दिया जाता है फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट देखते हैं, किस दिल्ली शासक की मृत्यु चौगान खेलते वक्त हुई थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ये ऐसा शासक था जिसकी मृत्यु चौगान खेलते वक्त हुई थी। चौगान यानी कि पोलो, ठीक है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कब हुई थी? 1210 ईस्वी सन में चौगान खेलते समय इसकी मृत्यु हो गई थी। अभी नेक्स्ट देखते हैं, तुगलकाबाद शहर की स्थापना किसने की थी? तो तुगलकाबाद शहर की स्थापना करी थी गयासुद्दीन तुगलक ने। गयासुद्दीन तुगलक ने ही तुगलक वंश की स्थापना करी थी फ्रेंड्स। और तुगलक वंश की स्थापना कब की गई थी? 5 सितंबर 1320 में खुसरो खां को पराजित कर गयासुद्दीन तुगलक ये राजगद्दी पर बैठा था। तो यहाँ से आप लोग इतना याद रखिए। अभी नेक्स्ट देखिए, अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति का नाम क्या था? तो अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति का नाम था मलिक काफूर। और मलिक काफूर ये एक हिजड़ा था और इसे गुजरात विजय के दौरान खरीद कर लाए थे। इसे हजार दिनारी के नाम से भी जाना जाता है। अभी नेक्स्ट देखिए, कुतुब मीनार की नींव किसने रची थी? तो कुतुब मीनार की नींव रचने का श्रेय जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को। तो कुतुब मीनार का काम पूर्ण करने का श्रेय जाता है इल्तुतमिश को। और यह कुतुब मीनार कहाँ है फ्रेंड्स? तो कुतुब मीनार ये दिल्ली में है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई है बहत्तर मीटर। अभी नेक्स्ट देखते हैं, नालंदा विश्वविद्यालय को किसने ध्वस्त किया था? तो नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किया था बख्तियार खिलजी ने। ऑप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और ये बख्तियार खिलजी ये कुतुबुद्दीन ऐबक का सेना नायक था। और अगर बात करें फ्रेंड्स, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने करी थी? तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करी थी कुमार गुप्त ने। और कुमार गुप्ता ये कौन से वंश का शासक था? तो याद रखिए कुमार गुप्ता या गुप्ता वंश का शासक था। अभी नेक्स्ट देखते हैं, दिल्ली के शासकों में सबसे विशाल स्थायी सेना किसकी थी? तो दिल्ली के शासकों में सबसे विशाल स्थायी सेना थी अलाउद्दीन खिलजी की। और अलाउद्दीन खिलजी ये जलाउद्दीन खिलजी के बाद राजगद्दी पर बैठा। और जलाउद्दीन खिलजी ने खिलजी वंश की स्थापना करी थी 1290 ईस्वी सन में। और अलाउद्दीन खिलजी ये जलाउद्दीन खिलजी का भतीजा एवं दामाद था। और अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ छियानवे ईस्वी सन में जलाउद्दीन खिलजी की हत्या कर ये राजगद्दी पर बैठा। अभी नेक्स्ट देखते हैं, दिल्ली सल्तनत में किस शासक के शासनकाल में दासों की संख्या सर्वाधिक थी? तो दिल्ली सल्तनत में ऐसा कौन सा शासक था फ्रेंड्स? तो देखिए ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा, फिरोज तुगलक के शासनकाल में दासों की संख्या सर्वाधिक थी। और ये कितनी थी? ये थी एक लाख अस्सी हजार। और दासों की देखभाल के लिए ना फ्रेंड्स इसने एक अलग विभाग की भी स्थापना करी थी। तो उस विभाग का नाम भी एग्जामों में पूछ लिया जाता है। तो उस विभाग का नाम था दीवाने बंदगान। अभी नेक्स्ट देखते हैं, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? तो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 21 अप्रैल 1526 ईस्वी सन में। और अगर ऐसा क्वेश्चन बन जाए कि पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ था, तो पानीपत का प्रथम युद्ध ये 1526 ईस्वी सन में इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुआ था। और जीत किसकी हुई थी फ्रेंड्स? तो जीत हुई थी बाबर की। अभी नेक्स्ट देखिए, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो रजिया सुल्तान ये इल्तुतमिश की बेटी थी। और ये इल्तुतमिश कौन था फ्रेंड्स? ये एक अलबरी तुर्क था जो आराम शाह की हत्या कर दिल्ली की राजगद्दी पर बैठा और गुलाम वंश का शासक था ये। अभी नेक्स्ट देखिए, बाबर को भारत पर आक्रमण के लिए किसने निमंत्रण दिया था? तो बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए पंजाब का शासक दौलत खां लोदी और आलम खां जो कि इब्राहिम लोदी के चाचा थे, तो इन दोनों ने निमंत्रण दिया था। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी ये दोनों भी राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट देखते हैं, लकड़ी के महल में दबकर किस दिल्ली शासक की मृत्यु हुई थी? तो लकड़ी के महल में दबकर गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो गई थी। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और गयासुद्दीन तुगलक ये जब बंगाल अभियान से लौट रहा था पंद्रह तेरह सौ पच्चीस ईस्वी सन में, तभी जूना खां द्वारा निर्मित लकड़ी के महल में दबकर इसकी मृत्यु हुई थी। और ये जूना खां कौन है फ्रेंड्स? तो जूना खां ये मोहम्मद बिन तुगलक का वास्तविक नाम है। तो ये लकड़ी का महल किसने बनवाया था? तो ये बनवाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। और गयासुद्दीन तुगलक के मृत्यु के बाद मोहम्मद बिन तुगलक ये राजगद्दी पर बैठा था। अभी नेक्स्ट देखते हैं, दिल्ली सल्तनत का ऐसा कौन सा शासक था जो युद्ध युद्ध में मारा गया था? तो दिल्ली सल्तनत का ऐसा पहला शासक था जो युद्ध भूमि में मारा गया, वो कौन था फ्रेंड्स? वो था इब्राहिम लोदी। और ये पानीपत के प्रथम युद्ध में मारा गया था जो कि हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इब्न बतूता द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम क्या था? तो इब्न बतूता ये एक अफ्रीकी यात्री था, तो ये आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में और इसके द्वारा लिखी गई पुस्तक थी रेहल्ला। तो ऑप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पद्मावत किताब किसने लिखी थी? तो पद्मावत किताब ये लिखी गई थी मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा। और मलिक मोहम्मद जायसी ने ये किताब लिखी थी 1540 ईस्वी सन में। और इस किताब में ना चित्तौड़ पर आक्रमण के बारे में लिखा गया है और इसी में रानी पद्मावती के बारे में भी लिखा गया है फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दक्षिण भारत को दिल्ली सल्तनत में मिलाने वाला पहला शासक कौन था? तो दक्षिण भारत को दिल्ली सल्तनत में मिलाने वाला पहला शासक था अलाउद्दीन खिलजी। और अलाउद्दीन खिलजी ने ये दक्षिण भारत के अभियान के लिए अपना सेनापति मलिक काफूर को भेजा था और दक्षिण भारत को दिल्ली सल्तनत में मिलाने का श्रेय मलिक काफूर को भी जाता है फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट देखिए, गुजरात अभियान के दौरान हजार दिनार में किसे खरीद कर लाया गया था? तो गुजरात अभियान के दौरान हजार दिनार में अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति मलिक काफूर को खरीद कर लाया गया था और ये एक हिजड़ा था और दक्षिण भारत के अभियान में इसने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी फ्रेंड्स। अभी नेक्स्ट देखते हैं, किसके शासनकाल में हरिहर एवं बुक्का नामक भाइयों ने विजयनगर राज्य की स्थापना की थी? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में हरिहर एवं बुक्का नामक भाइयों ने विजयनगर राज्य की स्थापना करी थी। इनका अगर वंश पूछ लिया जाए कौन से वंश की स्थापना करी थी हरिहर एवं बुक्का भाइयों ने, तो संगम वंश की स्थापना करी थी। और ये कौन से साल में कही थी फ्रेंड्स? तो याद रखिए ईयर तेरह सौ छत्तीस ईस्वी सन में हरिहर एवं बुक्का नामक भाइयों ने विजयनगर राज्य की स्थापना करी थी। अभी नेक्स्ट देखते हैं, सिकंदर सानी की उपाधि धारण करने वाला शासक कौन था? तो सिकंदर सानी की उपाधि धारण करने वाला शासक था अलाउद्दीन खिलजी। अभी नेक्स्ट देखते हैं, भारत के तोते के नाम से किसे जाना जाता है? अमीर खुसरो को भारत के तोते के नाम से जाना जाता है। अभी नेक्स्ट देखिए, नहरों के निर्माण कार्य के लिए दिल्ली सल्तनत का ऐसा कौन सा शासक था जो काफी मशहूर था? तो Ghiyasuddin Tughlaq, option C right answer होगा। गयासुद्दीन तुगलक ये नहरों के निर्माण के लिए काफी मशहूर था, संभवतः ये नहरों का निर्माण करने वाला पहला शासक ही था। अभी नेक्स्ट देखते हैं, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? तो दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी फारसी, तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी नेक्स्ट देखिए, अजमेर के ढाई दिन के झोपड़े का निर्माण किसने करवाया था? तो अजमेर के ढाई दिन के झोपड़े का निर्माण कराया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और साथ में ये भी याद रखिए कि दिल्ली का जो कुवत कुवत उल इस्लाम मस्जिद है उसका भी निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही कराया था और दिल्ली का कुतुब मीनार का नींव भी कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही रची थी। अभी नेक्स्ट देखिए, दीवान खैरात विभाग की स्थापना किसने की थी? तो दीवान खैरात विभाग की स्थापना करी गई थी फिरोज तुगलक द्वारा, तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और ये क्या, ये विभाग में क्या था, इसमें क्यों विभाग की स्थापना की गई थी? तो देखिए फ्रेंड्स कि ये विभाग के द्वारा अनाथ मुस्लिम महिलाओं, विधवाओं एवं लड़कियों की सहायता की जाती थी। दीवान खैरात विभाग की स्थापना इसलिए की गई थी कि अनाथ मुस्लिम महिला और विधवाओं एवं लड़कियों की सहायता की जाए। अभी नेक्स्ट देखते हैं, किस दिल्ली सल्तनत के शासनकाल में सर्वाधिक मंगोल आक्रमण हुए थे? तो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सर्वाधिक मंगोल आक्रमण हुए थे। अभी नेक्स्ट देखिए, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने स्थायी सेना और सैनिकों के हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत करी थी? तो ये था अलाउद्दीन खिलजी। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और अलाउद्दीन खिलजी से याद रखिए फ्रेंड्स कि दिल्ली सल्तनत में सबसे बड़ी स्थायी सेना अलाउद्दीन खिलजी की ही थी। और एक पॉइंट याद रखिए कि इसने व्यापारियों में बेईमानी रोकने के लिए कम तोलने वाले व्यक्ति के शरीर से मांस काट लेने का भी आदेश दिया था। तो अलाउद्दीन खिलजी से आपको क्या याद रखना है फ्रेंड्स कि जलालुद्दीन की हत्या कर ये बारह सौ छियानवे में दिल्ली के गद्दी पर बैठा और दिल्ली सल्तनत में सबसे बड़ी स्थायी सेना अलाउद्दीन खिलजी की थी और दक्षिण भारत को दिल्ली सल्तनत में मिलाने वाला पहला शासक अलाउद्दीन खिलजी ही था। इसके सेनापति का नाम मलिक काफूर था। तो अलाउद्दीन खिलजी से फ्रेंड्स आप लोग इतना याद रखिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट ये। अभी नेक्स्ट देखिए, अपने आप को खलीफा घोषित करने वाला दिल्ली सल्तनत का ऐसा कौन सा शासक था? तो अपने आप को खलीफा घोषित करने वाला दिल्ली सल्तनत का शासक था मुबारक खिलजी। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी नेक्स्ट देखिए, फिरोजाबाद नगर की स्थापना किसने की थी? तो फिरोजाबाद नगर की स्थापना करी गई थी फिरोज तुगलक द्वारा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और फिरोज तुगलक ने सिर्फ फिरोजाबाद नगर की स्थापना नहीं करी थी, तो इसने 300 नए नगरों की स्थापना करी थी अपने का शासनकाल में, जैसे कि हिसार, फिरोजाबाद, फतेहाबाद और जौनपुर, फिरोजपुर, ये प्रमुख कुछ नगर थे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? तो गुलाम वंश का अंतिम शासक था शमसुद्दीन कैमोर्स। तो ऑप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अभी नेक्स्ट देखते हैं, खिलजी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो खिलजी वंश की स्थापना करी थी जलालुद्दीन खिलजी ने और खिलजी वंश का अंतिम शासक था मुबारक खिलजी। और मुबारक खिलजी को किसने हराया था, किसने हत्या करी थी इसकी? तो मुबारक खिलजी की हत्या करी थी उसके वजीर खुसरो खां ने। और ये खुसरो खां की हत्या करी गयासुद्दीन तुगलक ने और गयासुद्दीन तुगलक ने खुसरो खां की हत्या कर तुगलक वंश की स्थापना करी। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? तो तुगलक वंश का अंतिम शासक पूछा है तो नाम याद रखिए नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक था वो। अभी नेक्स्ट देखते हैं, सैयद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो सैयद वंश का अंतिम शासक था मुबारक शाह। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। और सैयद वंश की स्थापना किसने करी थी फ्रेंड्स? तो सैयद वंश की स्थापना करी थी खिजरा खान ने। अभी नेक्स्ट देखिए, सिकंदर लोदी की मृत्यु कब हुई थी? सिकंदर लोदी की मृत्यु हो गई थी 21 नवंबर 1517 ईस्वी सन में और गले की बीमारी के कारण इसकी मृत्यु हो गई थी। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? लोधी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोधी था। तो ऑप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और इब्राहिम लोधी की ये पानीपत के प्रथम युद्ध में इसकी मृत्यु हो गई थी। ये दिल्ली सल्तनत का ऐसा पहला शासक था जो युद्ध भूमि में मारा गया था और इब्राहिम लोधी को हराकर बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना करी थी। तो फ्रेंड्स, ये था हमारे वीडियो का आज का लास्ट का क्वेश्चन। तो इस वीडियो में हमने दिल्ली सल्तनत से जो भी कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते और जो भी कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे, तो वो सारे पॉइंट्स हमने इस वीडियो में डिस्कस करे। तो आशा करता हूं फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलिए फ्रेंड्स, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस तरीके के नए नए वीडियो हम डेली आपके लिए लाते रहेंगे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।